आज मैं आप लोगों को forum website बनाना सिखाऊंगा। तो जिन लोगों को पता नहीं है कि forum होता क्या है, तो ये एक तरह का discussion प्लेटफॉर्म होता है, मतलब discussion वाला website होता है जहां पे आप लोग कोई टॉपिक स्टार्ट करते हो और उस पर जो भी इंटरेस्टेड लोग हैं वो discussion करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने Quora देखा ही होगा कि यहाँ पे लोग क्या करते हैं कि कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, फिर जिनको आंसर पता होता है वो इनका आंसर दे रहे होते हैं, ठीक है। और आप कोई नया क्वेश्चन भी पूछ सकते हो या फिर नया कोई टॉपिक स्टार्ट कर सकते हो जिस पे लोग discussion करते जाएंगे, राइट। एक तरह के आप समझ लो कि सोशल मीडिया का वो पार्ट है जहाँ पे आप अपने बारे में नहीं लिखते हो, किसी और चीज़ के बारे में एक टॉपिक स्टार्ट करते हो और वहाँ पे आप discussion करना स्टार्ट कर देते हो, ठीक है। सोशल मीडिया पे क्या होता है कि आप अपने बारे में बताते हो, फिर लोग कमेंट करते हैं। इसमें क्या होता है कि लोग कमेंट करते हैं बट आप एक टॉपिक स्टार्ट करते हो या एक क्वेश्चन पूछते हो, जिनको जानकारी होता है या जिनको इंटरेस्ट होता है वो उस पर कुछ कमेंट करते हैं या आंसर देते हैं या discussion करते हैं, आप कह सकते हो। जैसे देखो उसी तरीके से अगर आप प्रोग्रामिंग में जाओगे तो स्टैक ओवरफ्लो नाम का website है जहां पे लोग क्या करते हैं, प्रोग्रामिंग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछते हैं और जिनको उनका आंसर पता होता है वो क्या करते हैं, आंसर देते हैं। देखो यहाँ पे कुछ लोगों ने बताया हुआ है कि कैसे सही होगा, कुछ किसी ने कुछ पूछा है तो आप भी यहाँ पे आंसर कर सकते हो अगर आपको पता है तो। तो इसी को बोलते हैं discussion forum, ठीक है। और इनमें से एक और है पॉपुलर रेडिट, आप देख ही सकते हो किस तरीके से। देखो यहाँ पे किसी ने पोस्ट किया हुआ है, अगर आप उस पर क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि वहाँ पे फिर लोगों ने उस पर कमेंट वगैरह किया हुआ है, ठीक है। तो यही है discussion forum. तो यही चीज़ आज हम लोग बनाना सीखेंगे। तो मैं यहाँ पे एज ए एग्जाम्पल आप लोग किसी भी चीज़ का discussion forum बना सकते हो। जैसे अगर आप कार पे या बाइक पे discussion के लिए एक प्लेटफॉर्म बना सकते हो स्पेसिफिकली। जैसे अगर यहाँ पे कोडिंग के लिए स्टैक ओवरफ्लो बनाया गया है तो आप गेमिंग के लिए भी बना सकते हो, ऑटोमोबाइल्स के लिए बना सकते हो, ठीक है। बहुत सारी चीज़ों के लिए बना सकते हो या एक जनरल प्लेटफॉर्म बना सकते हो। तो हम लोग यहाँ पे एज ए एग्जाम्पल क्या करेंगे कि tech gun के लिए जो मेरा यूट्यूब चैनल है उसी के लिए एक forum बना के देखेंगे कि वहाँ पे लोग आपस में डिस्कस करेंगे प्रोग्रामिंग से रिलेटेड जो भी सीखा है tech gun पे, अगर कोई कंफ्यूजन है तो वहाँ पे वो पोस्ट करेंगे और जिनको क्लियर हो चुका है वो वहाँ पे उनको जवाब देंगे, ठीक है। तो ऐसा कुछ प्लेटफॉर्म बनाने वाले हैं अभी हम लोग। तो स्टार्ट करते हैं अब हम लोग बनाना। तो इसके लिए देखो कोई भी website बनाने के लिए मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। पहला है डोमेन, दूसरा है वेब होस्टिंग, ये दोनों तो कंपलसरी है। और आज के डेट में तीसरा भी कंपलसरी हो गया जिसका नाम है एसएसएल, ठीक है। तो ये तीनों, या आप अगर एसएसएल नहीं भी बाय करोगे तो भी काम चल जाएगा, अगर आप होस्टिंग और डोमेन भी सिर्फ लेते हो तो काम चल जाएगा, ठीक है। तो मैं अब सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ कि वो कहाँ से आपको लेना है और कैसे परचेस करना है। तो बहुत सारे कंपनीज हैं जहाँ से आप परचेस कर सकते हो, जैसे गोडैडी हो गया, होस्टिंगर हो गया, होस्ट गेटर हो गया, ब्लू होस्ट हो गया, बहुत सारी कंपनीज हैं। बट मैं आपको यहाँ पे होस्टिंगर से परचेस करना दिखाऊंगा क्योंकि मेरे पास इसके लिए कूपन है, coupon code है, तो जिससे क्या होगा कि आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर आप क्लिक करोगे तो होस्टिंगर के website पे आओगे तो देखो यहाँ पे एक लिंक का ट्रैकिंग कोड लगा हुआ है। इससे क्या होगा कि आपके डिस्काउंट इनेबल हो जाएगा और जब मैं जो coupon code है, जो अभी डिस्क्रिप्शन में ही है coupon code, उसको आप कॉपी कर लो, तो जब आप पेमेंट करने जाओगे उससे पहले वो coupon code लगाओगे तो और भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, राइट। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से होस्टिंगर से होस्टिंग और डोमेन लेना है। और अगर आप होस्टिंग लोगे तो डोमेन और एसएसएल फ्री दे देते हैं होस्टिंगर वाले, राइट। तो इसीलिए मैं होस्टिंगर प्रेफर कर रहा हूँ। और अगर आपको सही लगे तो आप भी होस्टिंगर से लो, नहीं तो आपको जहाँ से लेना है ले सकते हो, उसमें क्या है, ठीक है। तो देखो होस्टिंगर में आपको क्या करना है, होस्टिंग पे जाना है, यहाँ पे शेयर्ड वेब होस्टिंग पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे इन लोगों ने बताया हुआ है कि सिंगल वेबसाइट होस्ट करने के लिए आपको ये वाला पैकेज लेना है, लेकिन इसमें खराबी ये है कि इसमें फ्री में एसएसएल तो दे रहे हैं बट डोमेन नहीं दे रहे हैं। बट ये वाले पैकेज में क्या कर रहे हैं, फ्री में डोमेन भी आपको मिल जाता है और इसमें आप 100 वेबसाइट तक होस्ट कर सकते हो। आप यहाँ पे कंपेयर करके देख सक-, देख सकते हो कि किसमें किसमें क्या क्या मिल रहा है और क्या नहीं मिल रहा। बट, uh, मैं अगर बोलूँ तो यहाँ पे इन लोगों ने बेस्ट वैल्यू लिखा हुआ है और सच में ये बेस्ट पैकेज है। तो मैं अभी फ़िलहाल इसको ऐड करके आपको दिखाता हूँ, ऐड टू कार्ट। उसके बाद इन्होंने बताया हुआ है कि आप एक महीने के लिए लेना चाहते हो, बारह महीने के लिए लेना चाहते हो, चौबीस महीने के लिए लेना चाहते हो, फोर्टी एट मंथ के लिए लेना चाहते हो। ऐसा अगर आपको लेना है तो आपका ये प्राइस होगा। जितना ज़्यादा आप ड्यूरेशन के लिए लोगे उतना ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप चार साल के लिए लेते हो तो मात्र आपको छः हज़ार रुपये में आ जाएगा, ठीक है, छः हज़ार में आ जाएगा। और अगर आप दो साल के लिए लोगे तो लगभग यही चीज़ चार हज़ार पड़ने वाला है। और अगर एक साल के लिए लोगे तो वही चीज़ दो हज़ार सात सौ कुछ पड़ने वाला है, ठीक है। तो आप देख सकते हो जैसे जैसे आप ड्यूरेशन बढ़ा रहे हो वैसे वैसे आपको डिस्काउंट ज़्यादा मिल रहा है। तो आप अपने हिसाब से देख के ले लेना कि आपको कितने दिन के लिए लेना है। मैं फिलहाल के लिए दो साल के लिए कर देता हूँ चार हज़ार का, ठीक है। उसके बाद सेकंड स्टेप में आपको क्या होता है कि यहाँ पे आपको अकाउंट बनाना होता है। तो अगर आप ईमेल आईडी से अकाउंट बनाना चाहते हो तो यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालो। और अगर आप गूगल या फेसबुक के थ्रू लॉगिन करके अपना अकाउंट बनाना चाहते हो तो आप उससे कर सकते हो। मैं प्रेफर यही करता हूँ कि गूगल और फेसबुक के थ्रू आप क्रिएट कर लो, क्योंकि वो थोड़ा सिक्योर भी होता है और फास्ट भी होता है। उसके बाद तीसरा है आपको पेमेंट सेलेक्ट करना कि कौन सा पेमेंट मेथड है। देखो इन लोगों के पास इतने पेमेंट मेथड है, तो अगर आप मान लो क्रेडिट कार्ड या यूपीआई से पे करना चाहते हो तो उस पर सेलेक्ट कर लो। और उसके बाद यहाँ पे जब आप आओगे तो यहाँ देखो क्या दिया है, चौबीस बताया हुआ है कि क्या क्या आपके पास है। चौबीस मंथ के लिए आपके पास होस्टिंग है, ग्यारह हज़ार रुपये का था वो, एसएसएल फ्री में दे दिया इन्होंने, डोमेन फ्री में दे दिया है, डिस्काउंट इतना परसेंट मिला है, टैक्स इतना, ठीक है। और यहाँ पे देखो coupon code TechGun applied है। अगर आपको मान लो कि coupon code अप्लाई नहीं होगा तो यहाँ पे आपको देख लेना है कि coupon code अप्लाई नहीं है, तो आपको यहाँ पे हैव अ coupon code पे क्लिक करके जो डिस्क्रिप्शन में coupon code दिया गया है उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, जो कि coupon code है मेरे, मेरे यूट्यूब चैनल का नाम कैपिटल में tech gun, ठीक है। और उस पर आपको क्या करना है, प्लस आइकन पे क्लिक कर देना है। ये देखो coupon code अप्लाई हो गया और उससे और भी डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, राइट।
उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सबमिट सिक्योर पेमेंट पे क्लिक करके और पेमेंट कर देना है, ठीक है। मैं अभी इसलिए आपको नहीं दिखा रहा हूँ पेमेंट करके क्योंकि मैंने ऑलरेडी लिया हुआ है, तो लेकिन मैं आपको आगे के स्टेप्स भी बता दूंगा अभी। देखो होगा क्या कि जब आप पेमेंट कर दोगे तो आपके पास वेरिफिकेशन के लिए आपके ईमेल पे लिंक आएगा, उस पर क्लिक करके वेरीफाई कर देना है। उसके बाद सेकंड स्टेप में वो आपको जो फ्री में आपने डोमेन लिया है वो सेलेक्ट करने का ऑप्शन देंगे, वहाँ पे आप डोमेन खरीद ले लो, चूज़ कर लो कि आपका डोमेन नेम क्या होगा और उसके बाद सेटअप कर लो। तो मैं आपको क्या करता हूँ, सेटअप से दिखाता हूँ कि आपको सेटअप कैसे करना है। वेब होस्टिंग, डोमेन और एसएसएल सर्टिफिकेट को तीनों को कंबाइन करके सेटअप कैसे करना है और फिर आगे क्या करना है।
जब आप पेमेंट कर देते हो तो आपके पास एक कंफर्म न्यू ईमेल एड्रेस का ईमेल आएगा, ठीक है। आपने जो ईमेल आईडी दिया था वो, या फिर जो फेसबुक या गूगल से के थ्रू जो ईमेल आईडी उसको मिला है उस पर आएगा, ठीक है। उस पर जाना है और आपको वेरीफाई ईमेल पे क्लिक कर देना है। तो इससे क्या होगा, आपका ईमेल एड्रेस वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद वेरीफाई होते ही आपके पास एक और ईमेल आएगा कि वेलकम टू होस्टिंगर, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे क्लिक टू स्टार्ट पे क्लिक करना है, वो आपको होस्टिंगर डॉट इन पे रिडायरेक्ट कर देगा, ठीक है। देखो होस्टिंगर डॉट इन पे रिडायरेक्ट कर दिया। अब अगर आप लॉग आउट थे तो आप लॉग इन कर लो, जो आपने आईडी और पासवर्ड सेट किया था, या फिर अगर आपने फेसबुक के थ्रू लॉग इन किया था तो लॉग इन विद फेसबुक कर लो, और अगर गूगल के थ्रू किया था तो गूगल से कर लो, ठीक है। तो मैं आपको एक काम करता हूँ, लॉग आउट करके दिखाता हूँ सबसे पहले। तो देखो होस्टिंगर डॉट इन पे गए, आपको क्या करना है, लॉग इन पे क्लिक करना है। लॉग इन पे क्लिक करने पे फिर से सिमिलर ऑप्शन है फेसबुक और गूगल, तो जिससे आपने किया था उससे कर, अगर ईमेल एड्रेस से किया था तो ईमेल एड्रेस से कर लो। तो लॉग इन करते ही वो आपको होस्टिंगर के डैशबोर्ड पे ले जाएगा। तो देखो डैशबोर्ड पे हमारे पास क्या है, एक वेब होस्टिंग आ गया, एक डोमेन जो मैंने अभी खरीदा है वो है techgun डॉट वेबसाइट, और एक एसएसएल सर्टिफिकेट। ये तीनों चीजें हमारे पास है। अब इनको क्या करना होता है, हमें सेटअप करना होता है। तो मैं क्या किस पे क्लिक करूंगा, डोमेन रजिस्ट्रेशन जो है उस पर क्लिक करता हूं सेटअप पे। तो उस पर मैंने सेटअप पे क्लिक किया तो वो मुझे कह रहा है कि फिनिश डोमेन रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो कंट्री इंडिया, और अगर ये कंपनी के लिए तो आप इस पे टिक कर दो, पर्सनल है तो इस पे टिक कर दो। मैंने पर्सनल पे क्लिक किया है। फिर वो कह रहा है आपको नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कुछ अपने कॉन्टैक्ट डिटेल डालना है कि ये डोमेन किसका है। सारा डिटेल फिल करने के बाद आपको क्लिक करना है फिनिश रजिस्ट्रेशन पे। ये थोड़ा सा प्रोसेस टाइम ले सकता है रजिस्ट्रेशन का। उसके बाद आपके पास मैसेज आ जाता है कि यू आर ऑलमोस्ट देयर, ठीक है। फिर आपको क्लिक कर देना है कंटिन्यू पे। अब आपको ये कह रहा है कि एक वेरिफिकेशन मेल गया है डोमेन का, ठीक है। तो आपने फिर से ईमेल आईडी पे जाओ और देखो एक वेरिफिकेशन मेल आया होगा, उस पर क्लिक करोगे आपका जो डोमेन नेम है वो वेरीफाई हो जाएगा। तो देखो हमारे पास एक मेल आया हुआ है कुछ इस तरीके का। आपको क्या करना है, इस लिंक पे क्लिक कर देना है।
इस लिंक पे क्लिक करते ही वो क्या हो जाएगा, आपका वेरीफाई हो जाएगा डोमेन। देखो तो ये क्या लिख रहा है, your email address has been success verified successfully. अब इसको आप क्रॉस कर दो और अपने डैशबोर्ड पे जाओ और फिर से इसको रिफ्रेश करो इस पेज को। जब रिफ्रेश करोगे तो देखो ये जो डोमेन वाला पेंडिंग था वो पेंडिंग नहीं रहेगा। तो ये देखो यहाँ पे हमारे पास हमारे पास वो मैसेज हट चुका है कि वेरीफाइंग पेंडिंग वाला, ठीक है। अभी देखो क्या है, डोमेन इन्फॉर्मेशन हमारा स्टेटस एक्टिव है, एक्सपायर कब होगा वो दिखा रहे हैं, सीक्रेट की दिखा रहे हैं। यहाँ पे क्लिक करोगे तो दिखा देंगे वो, अभी मैं क्लिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरा डोमेन है। अब देखो अब ये सारा चीज इन्होंने दिखा दिया। अब हम लोग फिर से चलते हैं होम पे, ठीक है। मैंने होम पे क्लिक किया। अब देखो हमारा ये डोमेन जो है वो सेटअप हो चुका है। अब हमें क्या सेटअप करना है, सबसे पहले वेब होस्टिंग सेटअप करना है। तो उस पर मैं क्लिक करता हूं सेटअप पे। अब जब मैंने सेटअप पे क्लिक किया तो ये दिखा रहा है welcome to Hostinger Vishwajeet Kumar और स्टार्ट नाउ. तो मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ स्टार्ट नाउ. अब ये मुझे पूछ रहा है कि कौन सा डोमेन चूज करना है, ठीक है। तो मेरे पास जो डोमेन है जो मैंने अभी खरीदा है techgun डॉट वेबसाइट, उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे लिख कर देता हूँ सेलेक्ट। तो सेलेक्ट हो गया। अब वो कह रहा है which way do you want to go, एक नया वेबसाइट बनाना चाहते हैं या माइग्रेट करना चाहते हैं। तो मैं चूज करूंगा स्किप करने का, ठीक है, क्योंकि हम मैं ये आपको मैनुअली दिखाने वाला हूं, इनके टूल के थ्रू नहीं दिखाऊंगा, ताकि अगर मैं इनके टूल के थ्रू दिखाऊंगा तो आपको मेन चीज पता नहीं चलेगा कि आप बाद में चेंज कैसे करोगे। तो ठीक है, तो मैं अभी आपको यहाँ पे दिखाता हूँ स्किप। तो आपको ये वाला ऑप्शन चूज करना है स्किप वाला। तो इस पर क्लिक किया मैंने। अब यहाँ पे कह रहा है लेट्स फिनिश सेटअप, ठीक है। तो हमने क्या किया है कि डोमेन नेम भी चूज कर लिया है। यहाँ पे वेबसाइट का लोकेशन है, इसको आप चेंज कर सकते हो कि आपका सर्वर का लोकेशन क्या होना चाहिए, ठीक है। तो आप वो चूज कर सकते हो। मैं फिलहाल क्या कर लेता हूँ, क्योंकि इंडिया में हूं तो मैं एशिया चूज कर लेता हूं, क्योंकि नजदीक का सर्वर होगा तो थोड़ा फास्ट होगा। अब आपको क्लिक कर देना फिनिश सेटअप पे। तो ये कह रहा है कि तीन मिनट लग सकता है आपके वेबसाइट को बनने में, और हमारा वेबसाइट ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है, ठीक है। देखो वेबसाइट इज रेडी. अब ये हमें कह रहा है कि आप कंट्रोल पैनल पे जा सकते हो अपने होस्टिंगर पे। तो हम लोग मैनेज साइट पे चलते हैं। मैंने क्लिक कर दिया है मैनेज साइट। अब देखो हमारे पास ये होस्टिंग से रिलेटेड जितने भी ऑप्शन है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। हमारा यूजर नेम है, हमारा डोमेन है, कहाँ पे रखा हुआ ये है, आईपी एड्रेस हमारे वेबसाइट का क्या है वो है, वेब सर्वर कौन सा है, माईएसक्यूएल कौन सा है, एसएसएल क्या है, ठीक है, डिस्क स्पेस अभी हमने कितना यूज किया, ये सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। इस पे हम लोग आते हैं थोड़ी देर में। अभी फिर से हम लोग होम पे क्लिक करते हैं। अब देखो हमने दो चीज सेटअप कर दिया है, होस्टिंग और डोमेन। बचा क्या है, एसएसएल सर्टिफिकेट। तो इसको भी एक्टिवेट करते हैं। तो इस पे भी हम लोग सेटअप पे क्लिक करेंगे। अब ये पूछ रहा है कि कौन सा वेबसाइट आप करना चाहते हो। तो हमारा हमने जो अभी लिया है techgun डॉट वेबसाइट उसी को करेंगे और उस पर हम लोग क्लिक कर देंगे इंस्टॉल एसएसएल।
अभी हमें कह रहा है कि SSL will be automatically installed, ठीक है। ये कह रहा है कि आपका वेबसाइट अभी एक्टिवेटेड है तो आपका जो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा एसएसएल। तो आपको इस मैसेज को कर देना है क्लोज, ठीक है। क्लोज करते हैं। अभी देखो यहाँ पे लिख रहा है कि डीएनएस अभी कर रहा है, वो काम कर रहा है, वो हो जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब आप कुछ देर के बाद आके फिर से होम पे जब क्लिक करोगे तो वो आपका एक्टिवेटेड मिलेगा।
तो हमारा एसएसएल इंस्टॉल हो गया है, आप देख सकते हो यहाँ से मैसेज हट चुका है। अब हम लोग चलते हैं अपने डैशबोर्ड पे। तो होस्टिंग वाले में देखो यहाँ पे मैनेज का ऑप्शन जो आ रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। आप आ जाओगे डैशबोर्ड पे अपने होस्टिंग के, राइट। और इसमें अब हम लोग यूज़ करने वाले हैं WordPress को, ठीक है। forum बनाने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे WordPress को। तो उसके लिए अब हमें क्या करना है, WordPress को इंस्टॉल करना है। तो WordPress को इंस्टॉल करने के लिए इन लोगों ने बहुत ही आसान तरीका दिया हुआ है, एकदम बस क्लिक करना है और WordPress इंस्टॉल। आपको किसी भी तरह का कोई भी डेटाबेस बनाना और सेटअप करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखो यहाँ पे जब आप नीचे यहाँ पे आओगे, ऑटो इंस्टॉलर है, ठीक है। तो इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर लेना है। और यहाँ क्लिक करते हैं वो आपको बोलेगा कि WordPress जो मोस्ट पॉपुलर सीएमएस है उसको अगर इंस्टॉल करना है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करें। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। फिर ये आपसे पूछेगा सारा ऑप्शंस के लिए, जैसे कि देखो ये आपको बता रहा है आपका यूआरएल ये है, ठीक है। आपको एडमिन का यूज़र नेम और पासवर्ड क्या रखना है, तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे यूज़र नेम कर देता हूँ अभी फ़िलहाल के लिए विश्वजीत, ठीक है, विश्वजीत कर दिया। पासवर्ड आप कुछ भी सेट कर सकते हो, ये WordPress का पासवर्ड है, राइट, ये WordPress का पासवर्ड होने वाला है। तो जब आप WordPress के डैशबोर्ड पे लॉगिन करोगे तो आपको यही जो यहाँ पे एडमिन का नाम और यहाँ पे पासवर्ड सेट कर रहे हो वो ज़रूरत पड़ने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सेट कर लो जो भी आपको करना है, मैं भी सेट कर देता हूँ। और यहाँ पे फिर आप अपना ईमेल आईडी डाल सकते हो कि जो भी आप अपना रजिस्टर करना चाहते हो। फिर वेबसाइट का यहाँ पे टाइटल डाल सकते हो, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ tech gun, T E C H G U N, ठीक है। मैंने tech gun डाल दिया वेबसाइट का टाइटल, लैंग्वेज इंग्लिश हो गया इन या और यहाँ पे डेटाबेस आप देख सकते हो। तो डेटाबेस आपको ऐसे ही छोड़ देना है, जो भी इन लोगों का सेटअप है वही, राइट। और यहाँ पे कर देना है इंस्टॉल। इंस्टॉल पे जब आप क्लिक करोगे तो आपका WordPress इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। बस आपको ख्याल ये रखना है जो यहाँ पे अभी आपने यूज़र नेम और पासवर्ड सेट किया था उसको याद रखना है, वो आपको WordPress लॉगिन करते टाइम काम आएगा। तो हमारा WordPress इंस्टॉल हो चुका है। अब देखो अगर आपको देखना है तो आप यहाँ पे tech gun लिखा हुआ है, इस पे आप क्लिक करोगे तो देखो दूसरे पेज में वो आपके वेबसाइट को ओपन कर देगा। ये देखो tech gun हो गया। तो यही है WordPress हमारा इंस्टॉल हो गया, इसलिए अभी ऐसा दिख रहा है। और अगर आपको WordPress के डैशबोर्ड पे लॉगिन करना है तो आपको क्या करना है, जहाँ पे भी आपका यूआरएल है उसके बाद आपको स्लैश लगाना है और लिखना है डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन, ठीक है। ये देखो डब्ल्यू पी एडमिन, या सिर्फ अगर एडमिन भी लिखोगे तो भी आपको इस पेज पे आ जाएगा। और यहाँ पे आपने जो भी यूज़र नेम और पासवर्ड सेट किया था वो यहाँ पे डाल देना है आपको, और उसके बाद लॉगिन कर लेना है। मैं भी वही करता हूँ। ये देखो मैंने लॉगिन पे क्लिक किया है। अब देखो ये हो क्या हमें कहाँ ले जा रहा है, अभी हमें ले जा रहा है WordPress के डैशबोर्ड पे, ठीक है। ये देखो ये होस्टिंगर का डैशबोर्ड था, अब हमें इससे कोई काम नहीं है, मैं इसको कट कर देता हूँ, राइट। अब हमारा काम होस्ट जो हमारा WordPress है उसके डैशबोर्ड से ही काम सारा का सारा होने वाला है, ठीक है। और अगर आपको फिर से साइट पे जाना है तो आप यहाँ देखो ये tech gun पे है और यहाँ पे विजिट साइट पे क्लिक करोगे वो आपको साइट पे लेके चला जाएगा, राइट। और डैशबोर्ड पे वापस जाना है तो यहाँ देखो tech gun फिर से लिखा हुआ है और इस पर क्लिक करोगे तो डैशबोर्ड पे आ जाएगा। मैं क्या करता हूँ कि इसको दूसरे टैब में ओपन कर लेता हूँ कि एक साइड हमारे पास WordPress का डैशबोर्ड खुला रहेगा और एक साइड हमारे पास आउटपुट खुला रहेगा, राइट। अब हम लोग जो नेक्स्ट काम करने वाले हैं वो है थीम इंस्टॉल करना, क्योंकि देखो जो अभी हमारे पास थीम है वो क्या है, ग्रीन ग्रीन सा थीम है, वो अच्छा नहीं लग रहा है डिफॉल्ट वाला जो थीम है। तो हम लोग थीम इंस्टॉल करते हैं। तो थीम इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पे साइड में देखो अपीयरेंस का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे फिर थीम का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है और इसमें देखो ऊपर ऐड न्यू का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर दो। उस पर क्लिक करते ही वो आपको सारे के सारे थीम्स देगा, आपको देख लेना है कि कौन सा थीम इंस्टॉल करना है कौन सा नहीं। तो मैं यहाँ पे मुझे ज़्यादा थीम का कोई काम है नहीं, बस मुझे वाइट कलर का थीम चाहिए, तो मैं ये जो सबसे पॉपुलर थीम है आस्त्रा उसको इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। उस पर इंस्टॉल पे क्लिक किया और ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया। अगर आपको और भी कोई थीम पसंद आए तो वो भी आप कर सकते हो। थीम को देखना कैसे है, डिटेल एंड प्रीव्यू पे क्लिक करना है, वो आपको क्या करेगा कि थीम दिखा देगा कि आपका कैसा दिखेगा। फिर आपको अगर इंस्टॉल करना है तो इंस्टॉल पे क्लिक कर लो और जब इंस्टॉल हो जाएगा तो वो एक्टिवेट का ऑप्शन वहाँ पे आएगा, तो आपको क्या कर लेना है, इसको एक्टिवेट कर लेना है। तो मैंने इसको एक्टिवेट कर लिया। अब अगर आप यहाँ पे हमारे थीम पे जाके देखोगे तो अब ये ग्रीन कलर नहीं, ये वाइट कलर में थीम हमारा आ चुका है, राइट। अब देखो अभी जो अभी हम लोग बनाने वाले हैं forum website, तो इसमें मैं कोई और पेज बनाऊंगा ही नहीं, ठीक है, एकदम बिल्कुल forum के लिए वेबसाइट बनाने वाला हूँ, तो किसी भी तरह का कोई पेज बनाने वाला नहीं हूँ। तो अगर आपको पेज कैसे बनाते हैं वो सीखना है और ये सब सीखना है तो आपको क्या करना पड़ेगा कि यूट्यूब चैनल पे मेरे चले जाओ और वहाँ पे देखो ब्लॉग बनाना भी मैंने सिखाया WordPress में, वेबसाइट बनाना सिखाया, पूरा का पूरा पेज वगैरह बनाना, ठीक है, कॉन्टैक्ट फॉर्म वगैरह ये सब सब कुछ पूरा एक वेबसाइट बनाना WordPress में मैंने इस वाले वीडियो में सिखाया हुआ है, how to make a website इस वाले वीडियो में, और यहाँ पे ब्लॉग कैसे बनाते हैं वो सिखाया हुआ है। तो अगर आप इन दोनों को देखोगे तो आपको दोनों चीज़ समझ में आ जाएगा कि वेबसाइट में पेजेस कैसे बनाते हैं, ब्लॉग कैसे बनाते हैं और मेन्यू वगैरह कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पे हमें ज़रूरत है ही नहीं मेन्यू का और पेजेस का, क्योंकि हम लोग बना रहे हैं सिर्फ forum, राइट। तो मैं यहाँ पे ना तो आपको मेन्यू बनाना सिखाऊंगा और ना ही पेज बनाना। आपको अगर सीखना है तो आपको क्या करना है, इस दोनों वीडियो को देख लेना है, एक तो ब्लॉग देख लेना है और एक ये वाला वेबसाइट बनाना सीख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट अपने forum वाले मुद्दे पे चलते हैं। तो उसके लिए अभी हम लोग क्या करना पड़ेगा, एक प्लगइन इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो देखो अपीयरेंस के नीचे ही हमारे पास एक ऑप्शन आता है प्लगइन का, प्लगइन में आपको जाना है और ऐड न्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे हम लोग forum नाम का एक प्लगइन इंस्टॉल करने वाले हैं, wpforo, ठीक है। तो आप उसको सर्च करोगे forum, F O R U M, forum यहाँ पे टाइप करोगे सर्च बार में, तो यहाँ पे देखना पहले ही जो आपको दिखाएगा वो है wpforo forum, ठीक है। इसको आपको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देना है। तो देखो ये इंस्टॉल हो गया। तो अब हम लोगों को एक्टिवेट का ऑप्शन आ गया, मैं एक्टिवेट पे क्लिक करता हूँ, ये देखो एक्टिवेट हो जाएगा।
ये देखो हमारा प्लगइन इंस्टॉल हो चुका है और एक्टिवेट भी हो गया। यहाँ पे देखो आ गया होगा forum नाम का ऑप्शन। देखो यहाँ पे forum नाम का आ गया ऑप्शन। अगर आप इसके डैशबोर्ड पे जाओगे तो आप देखोगे कि हमारा डब्ल्यू पी forum फोरो नाम का जो प्लगइन है वो इंस्टॉल हो चुका है और उसके बारे में सारे डिटेल्स आ चुके हैं। अब देखो अब हमें क्या करना है कि मैं यहाँ पे जाता हूँ और इसको फिर से रिफ्रेश करता हूँ। आप देखो कोई भी चेंजेस नहीं है, यहाँ पे बस forum नाम का एक ऑप्शन आ चुका है हमारे पास। जब हम लोग उस पर क्लिक करेंगे तो आप देखो यहाँ पे क्या आ गया, forum टाइप का आ गया है कुछ। अभी मैं इसके बारे में आपको डिटेल बताने वाला हूँ। अब देखो फर्स्ट काम हमें ये करना है कि इसको पहले फुल विथ पे ले आना है। जो ये हमारे पास साइड बार आ रहा है ना, यहाँ पे category, archive, recent post, recent post, ये सब, ये सबको हटा लेना है, ठीक है। सर्च बार वगैरह भी हटा लेंगे क्योंकि हमारे forum में ऑलरेडी सर्च बार है, राइट। तो इसको हटाने के लिए हमें क्या करना है, डैशबोर्ड पे जाना है फिर से और प्लगइन में जाना है। प्लगइन में जाने के बाद ऐड न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है एलिमेंटर और इसको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इंस्टॉल करना है और एक्टिवेट भी कर लेना है। ये देखो इंस्टॉल हो गया है, तो अब हम लोग इसको एक्टिवेट कर लेते हैं। एक्टिवेट पे क्लिक कर दिया है। अब ये जब एक्टिवेट हो जाएगा तो हमारे पास फुल विथ करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे हम लोग जाते हैं अपने पेज पे और इस पेज को एडिट करना है। तो एडिट करने के लिए क्या शॉर्टकट ऑप्शन है, यहाँ पे जो एडिट नाम का पेज है उस पे आप क्लिक करोगे तो एडिट पे आप चले जाओगे। या फिर दूसरा ऑप्शन क्या है कि डैशबोर्ड में जाओ, पेजेस में जाओ। पेजेस में आप जाओगे तो आपने देखोगे कि यहाँ पे जैसे ही आपने वो इंस्टॉल किया था प्लगइन, तो उसने एक पेज और बना दिया है forum नाम का। देख रहे हो, ये forum नाम का पेज आपके प्लगइन ने बनाया है wpforo जो अभी हमने इंस्टॉल किया था। तो आपको एडिट पे क्लिक कर लेना है और एडिट पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे आएंगे और यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है टेम्पलेट, इसमें आपको क्या करना है, डिफॉल्ट टेम्पलेट की जगह पे आपको सिलेक्ट कर लेना है Elementor full width. Elementor full width पे सिलेक्ट करके अपडेट कर देना है। जब आप अपडेट करोगे और फिर से इस पेज पे आओगे और उसको रिफ्रेश करोगे forum वाले पेज को, तो आप देखो ये अब साइड बार हट चुका है, अब हमारा फुल विथ में आ चुका है, राइट। अब दूसरा काम हमारे पास ये है कि आप यहाँ से क्या कर सकते हो, मेन्यू हटा सकते हो अगर आपको पसंद नहीं है तो, क्योंकि मेन्यू का यहाँ पे कोई काम नहीं है तो आप मेन्यू को हटा भी सकते हो। तो उसके लिए हम लोग को क्या करना है, फिर से डैशबोर्ड पे जाना है। तो मैं इस डब्लू पे क्लिक करता हूँ, हम लोग दोबारा से डैशबोर्ड पे चले आए। अब मेन्यू को सही करने के लिए अपीयरेंस में जाके आपको यहाँ पे देखो मेन्यू का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर देना है। और फिर यहाँ पे आके आपको क्या करना है कि wpforo यहाँ पे मैनेज लोकेशन पे जाना है और मैनेज लोकेशन पे अगर आप देखोगे तो प्राइमरी मेन्यू सेलेक्ट मेन्यू है, आपको इसको एडिट मेन्यू पे पहले क्लिक करो और यहाँ पे एक नया मेन्यू पहले क्रिएट करते हैं, create new menu, right. Menu create किया, क्रिएट, और यहाँ पे मैं देता हूँ हेडर मेन्यू।
हेडर मेन्यू और क्रिएट मेन्यू कर दिया। अब मुझे मेन्यू को ब्लैंक रखना है, कुछ भी नहीं रखना है, तो इसलिए मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं रख रहा, ठीक है। इसको बस सेव मेन्यू करके और यहाँ पे दोबारा आते हैं हम लोग मैनेज लोकेशन पे, और मैनेज लोकेशन पे आने के बाद ये जो प्राइमरी मेन्यू है इसमें सेलेक्ट कर देंगे हेडर मेन्यू, जो कि हमारा है ब्लैंक। तो अब ये जो हमारा यहाँ पे forum और वगैरह वगैरह आ रहा है ये सब नहीं आएगा, राइट। इसको हटाना था हमें, तो इसलिए हमने ऐसा किया था। ये देखो हट गया, यहाँ से हट गया। बट अगर आप इस tech gun पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप देखो यहाँ पे कुछ ऐसा आ रहा है, हमारे पास वो forum तो गायब हो गया। अब उस forum पे जाना कैसे है, तो वो आपके लिए ये वाला जो पेज है, अगर आप पेज पे आओगे तो देखो ये जो पेज है forum, इस पे वो दिखता है, राइट। तो इसी पेज को अगर आप होम पेज बना दोगे तो आपको कोई मेन्यू की जरूरत नहीं है, वो यहीं पे दिखने लग जाएगा। तो उसको कैसे करते हैं, उसके लिए आपको जाना है सेटिंग पे, सेटिंग में रीडिंग पे, और रीडिंग में वो सिलेक्ट करने के लिए बोलता है कि होम पेज आपको क्या दिखाना है। तो होम पेज में हम लोग यहाँ पे स्टैटिक पेज सेलेक्ट करेंगे और होम पेज में क्या सेलेक्ट कर लेंगे, forum, ठीक है, forum सेलेक्ट कर लिया और सेव चेंज कर देंगे। अब हमारे पास क्या होगा कि जो हमारा होम पेज है उसी पे हमारा forum दिखना स्टार्ट हो गया। ये देखो दिख रहा है। अब लेकिन फिर से ये हमारा साइड बार आ चुका है, तो इसको एक बार एडिट कर लेते हैं। तो मैं एडिट पेज पे क्लिक करता हूँ। अब देखो जब मैं एडिट पेज पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे फिर से हमारे पास ऑप्शन आएगा वही टेम्पलेट को डिफॉल्ट सेलेक्ट करने वाला, तो इसको एलिमेंटर फुल विथ सेलेक्ट करके अपडेट कर देता हूँ। और अब अगर आप देखोगे तो हमारा जो पेज है, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, बैक बटन पे क्लिक करके फिर से अपने पेज पे जाते हैं, उसको रिफ्रेश करते हैं। अब देखो ये फुल विड्थ पे आ चुका है, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, यहाँ पे tech gun लिखा हुआ है। अगर इसके जगह पे आप लोगो डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो। उस वो कैसे किया जाता है, कस्टमाइज पे आप क्लिक करो, यहाँ देखो ऊपर कस्टमाइज लिखा हुआ उस पर क्लिक करो, या फिर डैशबोर्ड पे जाके अपीयरेंस में जाके कस्टमाइज पे क्लिक करो, ठीक है। तो यहाँ पे लोगो अपलोड करने का ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। फिर आपको क्या करना है, यहाँ देखो साइट आइडेंटिटी होगा, ये देखो साइट आइडेंटिटी है, यहाँ पे वो लोगो वगैरह सेट करने के लिए बोल रहा है कि आप लोगो सेलेक्ट करो, तो आप यहाँ पे क्लिक करो और लोगो अपलोड करो। तो यहाँ पे हमें अपलोड करना है अपना लोगो। तो मैं क्या करता हूँ कि देखो मेरे पास यहाँ पे लोगो है अपना tech gun का, मैं इसको उठाता हूँ और यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। तो उससे क्या होगा कि हमारा अब लोगो अपलोड हो गया। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। अब ये मुझे कह रहा है कि आप क्या करो कि इसको आप क्रॉप कर सकते हो, तो मैं क्या करता हूँ यहीं पे क्रॉप कर देता हूँ। सिर्फ हम लोग नाम कुछ ऐसा रखते हैं, ठीक है। इसको यहीं पे वो क्रॉप करने का WordPress हमें ऑप्शन देता है, तो मैं इसको क्रॉप इमेज करके सिर्फ नाम रख लेता हूँ। अब देखो हमारा यहाँ पे क्या हो गया, हमारा लोगो दिख रहा है। अब लोगो कितना बड़ा दिखेगा वो आपको सेट कर लेना है, तो मैं ऐसे कर लेता हूँ। और यहाँ पे डिस्प्ले नेम को ऑफ करोगे तो वहाँ से डिस्प्ले नेम ऑफ हो जाएगा। अब आप पब्लिश पे क्लिक करो, पब्लिश हो गया है। यहाँ पे देखो क्रॉस बटन है, उस पर क्लिक करके वापस डैशबोर्ड पे आ जाओ। और जब आप अपने वेबसाइट पे आके दोबारा रिफ्रेश करोगे तो यहाँ देखो हमारा लोगो अपलोडेड है, राइट। तो अब देखो यही हमारा काम था, forum हमारा बन चुका है और लोगो आ चुका है। इससे ज़्यादा हम लोग कुछ करने वाले नहीं है। अब हम लोग जो भी करने वाले हैं वो forum में करने वाले हैं।
तो सबसे पहले ये जो यहाँ पे हमारे पास मैसेज आ रहा है उसको डिसमिस कर देते हैं, ठीक है, ये हो गया। अब देखो, अब हमें क्या करना है कि डैशबोर्ड में जाना है और डैशबोर्ड में जो यहाँ पे forum नाम का आया हुआ है हमारे पास ऑप्शन जो wpforo का है, उस पर क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करते ही वो क्या करेगा, डैशबोर्ड दिखा रहा है forum का, ठीक है, उस प्लगइन का, और यहाँ पे सारा का सारा इन्फो है, यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं करना है। तो आपको सबसे पहले आना है forum में, ठीक है। forum में आओगे, देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे जो सब ऑप्शंस है forum का, यहीं पे सारे के सारे ऑप्शंस है उस प्लगइन का, wpforo का और आपके forum का, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको कैटेगरी बनाना है। कैटेगरी होता क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखो आप यहाँ पे क्या एक discussion का forum बना रहे हो, तो आप यहाँ पे आप बनाओगे एक कैटेगरी यहाँ पे बना देते हो, ठीक है। कैटेगरी जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो अभी मेन कैटेगरी दिख रहा है, तो इसको हम लोग क्या कर देते हैं, यहाँ पे एडिट पे क्लिक किया था और यहाँ पे इसका नाम चेंज कर देते हैं और यहाँ पे कर देते हैं प्रोग्रामिंग प्रो जी प्रोग्रामिंग discussion कर दिया, हमने एक नाम दे दिया प्रोग्रामिंग discussion करके, राइट। और उसके बाद यहाँ पे अपडेट कर देता हूँ मैं। अब देखो, अब अगर आप यहाँ पे फिर से forum पे क्लिक करोगे तो यहाँ देखो यहाँ पे क्या आ गया, प्रोग्रामिंग discussion, राइट। उसके नीचे आप सब कैटेगरी भी बना सकते हो। जैसे इसको एक काम करो, इसको पहले डिलीट कर देता हूँ मैं, यहाँ पे मैं कर देता हूँ डिलीट, ये रहा, डिलीट पे क्लिक किया, डिलीट हो गया। अब देखो अब हमारे पास एक मेन कैटेगरी है प्रोग्रामिंग discussion, राइट। अब इसके अंदर हम लोग प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐड कर देते हैं कोई भी चीज़। जैसे मान लो कि मैंने क्या क्या पढ़ाया, जैसे HTML और CSS पढ़ाया, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ HTML and CSS, ठीक है, और यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक कर देते हैं। देखो HTML CSS आ गया। फिर से यहाँ पे प्लस पे के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ लिख देते हैं जावास्क्रिप्ट, ठीक है, क्लिक कर दिया, पब्लिश पे क्लिक कर दिया। फिर यहाँ पे एक और बार क्लिक करते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं WordPress. मतलब आप यहाँ पे कैटेगरी बना रहे हो, टॉपिक दे रहे हो, ठीक है। तो जैसे मैंने क्या किया कि यहाँ पे प्रोग्रामिंग discussion नाम का एक ऑप्शन दिया और यहाँ पे नीचे बना दिया H T M L, C S S, JavaScript, WordPress वगैरह वगैरह। और यहाँ पे मैं आप कर देता हूँ save forum, order and hierarchy, ठीक है। और जब अब आके फिर से अपने वेबसाइट पे हम रिफ्रेश करके देखते हैं तो यहाँ पे क्या हमें दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है प्रोग्रामिंग discussion लिखा हुआ टॉपिक, ठीक है। और यहाँ पे forum दिख रहा है। जब मैं इस पर यहाँ पे क्लिक करूँगा तो अब देखो हमारे पास तीन कैटेगरी है, H T M L and C S S, JavaScript और WordPress, ठीक है, राइट। अब देखो इसके अंदर क्या करना है वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। यहाँ पे क्या होता है कि जब आप एन मेन वाले पे क्लिक किया था एडिट पे, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करने का ऑप्शन देता है कि व्यू, ठीक है, कि कैसा दिखेगा, और वो आपको देखना है तो आपको यहाँ पे जाना है और क्लिक कर देना है। तो जब आप क्लिक करोगे तो वो दिखाएगा कि आपका दिखेगा कैसा, व्यू कैसा दिखेगा। तो देखो अभी फिलहाल हमारा ये वाला सेलेक्टेड है तो अभी हमारा ऐसे ही दिख रहा है। जब उसमें लोग क्वेश्चन वगैरह पूछना स्टार्ट करेंगे, आंसर देना स्टार्ट करेंगे, तो ये वाला लिस्ट भी दिखना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से पहले आप व्यू में जाके देख सकते हो कि कैसा दिखेगा, वो डिटेल में कैसा दिखेगा, और जब नॉर्मल होम पेज पे रहेगा तो कैसा दिखेगा। फिर उसी तरीके से आप इस पर क्लिक करोगे तो देखो कुछ ऐसा दिख रहा है। तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो कि आपका व्यू कैसा होना चाहिए, राइट। देखो कुछ ऐसा। मैं इसको अभी थ्रेडेड वाले में ही रखता हूँ, यही वाला मुझे बेटर लग रहा है, राइट, अपने लिए। तो इसको अपडेट पे क्लिक कर देते हैं। आपको चेंज करना होगा तो आप व्यू चेंज कर सकते हो कि कैसा दिखना चाहिए। और यहाँ पे आप कैटेगरी तो आगे बनाते ही जाओगे, तो, तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये मेन कैटेगरी है और उसके नीचे सब कैटेगरीज है, ठीक है। उसी पे लोग discussion करेंगे। अब discussion कैसे करेंगे वो आपको मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो उससे पहले मैं एक काम करता हूँ कि अगर आपको इसका कलर वगैरह चेंज करना है तो वो आपको थोड़े से सेटिंग्स दिखा देता हूँ। उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि अब कैसे लोग discussion वगैरह स्टार्ट करेंगे और क्या होने वाला है। तो देखो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन था forum, उसमें तो आपने देख लिया कि आप कैटेगरीज बनाते हो और सब कैटेगरीज बना देते हो ताकि लोगों को पता रहे कि किस टॉपिक से रिलेटेड discussion कहाँ पे करना है, ठीक है। तो जैसे मान लो कि मैंने H T M L C S S बना दिया तो किसी को अगर कुछ discussion करना है H T M L C S S के रिलेटेड तो इसमें जाके करेगा, राइट। फिर देखो सेटिंग का ऑप्शन है आपके पास, तो वहाँ पे आप क्लिक करोगे सेटिंग पे तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं दी हो जाती है कि टाइटल क्या है, tech gun forum, डिस्क्रिप्शन क्या है, ये सब आप चेंज कर सकते हो, बेस यूआरएल क्या है, तो ये सब। लेकिन आपको चेंज करने की ज़्यादा ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि इन्होंने बाय डिफ़ॉल्ट जो चेंज किया हुआ है वो सब कुछ सेटिंग एकदम सही है, ठीक है। अगर आपको फिर भी चेंज करना है तो आप एक एक करके ना इनके सारे सेटिंग्स में जाके देख सकते हो। जैसे फोरम्स के बारे में सेटिंग्स देखोगे तो वो दिखाएंगे कि कितने नंबर्स ऑफ दिखाना है रिसिप्ट, ठीक है, ये सब सारा कुछ वो यहाँ पे दिखाएंगे। अब जैसे मैं आपको एक चीज़ चेंज करके आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे मुझे मान लो अपना डिज़ाइन चेंज करना है, कलर चेंज करना है, ठीक है, स्टाइल चेंज करना है अपने forum को, तो आपको कहाँ जाना है, स्टाइल पे जाना है। स्टाइल पे जाओगे तो वहाँ पे वो डिज़ाइन चेंज करने का दे रहे हैं। अभी डिफ़ॉल्ट जो हमारा है वो ये है। मान लो मुझे रेड करना है तो मैं क्या करता हूँ, रेड वाले पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको कर देता हूँ अपडेट। अगर आपको CSS आता है तो आप यहाँ पे CSS वगैरह भी लिख सकते हो, अपना कस्टम कोड लिख सकते हो। अब देखो अगर मैं यहाँ पे जाके रिफ्रेश करूंगा तो अब देखो हमारा कलर चेंज हो जाएगा। तो देखो हमारा अब क्या हो गया, रेड कलर का हो गया अपना मेरा forum, ठीक है। देख लो जो अभी हमने चेंज किया था यहाँ पे रेड कलर वो एक्टिवेट हो गया। तो इसी तरीके से यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग्स है, जो भी आपको करना है वो आप कर सकते हो। यहाँ पे जाके आप जब विजिट करोगे तो आप इनके सारे सेटिंग्स देख सकते हो। अब, अब हम लोग बात करते हैं कि एक्चुअल में forum वर्क कैसे हो रहा होगा। तो देखो यहाँ पे आपने क्या किया कि कैटेगरी और सब कैटेगरी बना के दिया हुआ है, प्रोग्रामिंग, discussion, forum वगैरह, ठीक है। यहाँ पे लोगों को टॉपिक ऐड करने का ऑप्शन यहाँ पे दिया जाता है, ऐड टॉपिक। तो मान लो किसी को HTML और CSS में कोई क्वेश्चन पूछना है तो वो ऐड टॉपिक पे क्लिक करेगा तो उसको पूछा जाएगा यहाँ पे सेलेक्ट करो अपना कौन सा forum, किस में discussion करना है, तो आपको HTML CSS में discussion करना है, तो यहाँ पे वो आपको ऑप्शन देते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे कोई भी अपना लिख सकता है, जैसे मान लो कोई भी, अम, पूछना चाहता है कि how to create rounded डिव, ठीक है, राउंडेड डिव कॉर्नर, ठीक है, डिव का कॉर्नर राउंडेड रखना है तो उसके लिए वो पूछ रहा है कॉर्नर। अब उसके बाद यहाँ पे वो किसी और अपने प्रॉब्लम्स को डिटेल में बता सकता है, यहाँ पे कोड डाल सकता है या कोई फाइल अटैच कर सकता है। बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे उसके लिए काम करने के लिए, ठीक है। वो अपना फाइल भी अटैच कर करके दे सकता है या फिर यहाँ पे अपना कोड डाल सकता है कि मैं अभी तक क्या कर रहा हूँ या उसमें क्या गड़बड़ है, या फिर यहाँ पे क्या कर सकता है, लिख सकता है जो भी लिखना है। मान लो मुझे लिखना है प्लीज़ हेल्प, मैंने मान लो प्लीज़ हेल्प लिख दिया। वैसे यहाँ पे प्लीज़ हेल्प के जगह पे यहाँ पे डिस्क्राइब करना होता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ऐड टॉपिक पे क्लिक कर देना है। अब जब ऐड टॉपिक पे आप क्लिक करते हो तो देखो क्या होगा। अब फिर से आप forum पे पहले वापस आओ। जब आप forum पे वापस आते हो तो अब देखो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, एक नया क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, how to create rounded div corner. और यहाँ पे दिखा रहा है कि एक, किसी ने किया है, विश्वजीत ने पोस्ट किया है, अभी तक जीरो टाइम्स किसी ने देखा है, किसी ने रिप्लाई नहीं किया है इसको, राइट। और ये देखो अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे H T M L C S S में वन बाई वन आ रहा है कि एक पोस्ट किया जा चुका है अभी इसमें। उसी तरीके से जिसको जो प्रॉब्लम होगा वो वहाँ पे क्लिक करेगा और ऐड नया टॉपिक करेगा। अब मान लो किसी को रिप्लाई करना है और उसने देखा और उसको पता है ये चीज़ आता है कि कैसे करना है, तो वो उस पर क्लिक करेगा और यहाँ पे रिप्लाई पे देखो, यहाँ पे रिप्लाई पे वो कुछ भी कर सकता है। वो यहाँ पे लिख सकता है कि use C S S property border radius, ठीक है, और यहाँ पे ऐड रिप्लाई पे क्लिक कर देगा। अब ऐड रिप्लाई पे क्लिक करेगा तो देखो उसका रिप्लाई ऐड हो जाएगा। अब अगर आप फिर से होम पे अगर आप जाके देखोगे यहाँ पे, तो आप देखो यहाँ पे क्या हुआ, आ, किसी ने क्वेश्चन पूछा था और उसका एक रिप्लाई भी आया है। तो उस पर अब, अब जब आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि उसका रिप्लाई आया हुआ है use C S S property border radius. किसी ने क्वेश्चन कुछ पूछा, ठीक है, उस पर किसी ने रिप्लाई किया। अभी दोनों ही मेरा है तो इसीलिए यहाँ पे विश्वजीत विश्वजीत दिख रहा है, वरना आपको अलग-अलग नाम दिखेगा जो भी कोई करेगा। और उसके बाद देखो नीचे में यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि तीन forum है अभी, मतलब जो तीन कैटेगरी हमने बनाया था H T M L, C S S, JavaScript और WordPress, तो वो तीन forum है। एक टॉपिक स्टार्ट हुआ है, दो लोगों ने पोस्ट किया है, एक आदमी अभी ऑनलाइन है क्योंकि मैं ही अभी ऑनलाइन हूँ, और अभी तक टोटल मेंबर कितने हैं इस forum में, वन है, ठीक है। तो वो चीज़ आप यहाँ से भी देख सकते हो। अगर आप मेंबर पे क्लिक करोगे तो जितने लोग रजिस्टर करेंगे वो सारे के सारे यहाँ पे दिखेंगे। जो जो ऑनलाइन रहेगा उसका यहाँ पे क्या आ जाएगा, ग्रीन कलर का डॉट आ जाएगा, तो उससे पता चल जाएगा कि कौन-कौन सा मेंबर ऑनलाइन है। उसी तरीके से रिसेंट पोस्ट पे आप क्लिक करोगे तो जो रिसेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा वो यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपको रिप्लाई करने का मन है तो रिप्लाई करो, देखने का मन है तो देखो।
और फिर यहाँ पे माई प्रोफाइल पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप अपना सारा प्रोफाइल वगैरह अपडेट वगैरह कर सकते हो। देखो मैंने दो पोस्ट किया है, एक टॉपिक में किया है, कितने लोगों को आंसर दिया है, क्या किया है, वो सब कुछ यहाँ पे डिटेल में आएगा कि कितने लोगों ने मुझे लाइक किया है, जब मैं कोई रिप्लाई करता हूँ तो कितने लोगों ने लाइक बटन पे क्लिक किया है, तो ये सब कुछ यहाँ पे दिखेगा। मेंबर का एक्टिविटी दिखेगा, यहाँ पे ये पता चलेगा कि मैं कितने स्टार का हो गया हूँ। मतलब देखो यहाँ पे सेटिंग्स में अगर आप जाओगे और यहाँ पे मेंबर्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे उन लोगों ने यहाँ पे बैजेस दिए हुए हैं कि अगर लेवल वन वाला जो मेंबर है वो क्या क्या करेगा तो उसको लेवल वन का मेंबर दिखेगा, पाँच पोस्ट कर देगा तो उसका एक स्टार का मेंबर हो जाएगा, अगर वो सौ पोस्ट करेगा तो फोर स्टार, ढाई सौ पोस्ट करेगा तो फाइव स्टार। तो यहाँ से आप सेटिंग खुद कर सकते हो कि कितने नंबर ऑफ पोस्ट पे आप उसको कौन सा बैज देना चाहते हो, ठीक है। तो वही बैज यहाँ पे दिखेगा कि वो किस लेवल का मेंबर है, मतलब वो कितना एक्टिव मेंबर है वो यहाँ पे आपको दिखेगा। यहाँ पे आप जब अकाउंट पे क्लिक करोगे तो वो आपको सारा का सारा चीज़ चेंज करने का भी ऑप्शन देगा कि आप अपना फ़ोटो वगैरह चेंज कर सकते हो। देखो अवतार चेंज कर सकते हो, अपने बारे में कुछ लिख सकते हो, अपने वेबसाइट का यूआरएल दे सकते हो, ऑक्यूपेशन बता सकते हो, अपना फेसबुक, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम सब कुछ। तो यहाँ से जब आप अकाउंट पे कोई क्लिक करेगा तो वहाँ से वो अपना प्रोफाइल में अपडेट कर सकता है, अपना फ़ोटो डाल सकता है, अपने बारे में और चीज़ें ऐड कर सकता है। और लॉग आउट करना है तो इस पर क्लिक करके लॉग आउट कर सकता है। फिर अगर कुछ सर्च करना है तो यहाँ पर सर्च पे क्लिक करके अगर वो कुछ करता है, जैसे मान लो मैंने क्या किया था, कॉर्नर, मान लो मैं बस राउंडेड कॉर्नर लिखता हूँ, ठीक है। मैं देखना चाहता हूँ कि राउंडेड कॉर्नर से रिलेटेड रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा गया है नहीं, तो मैं यहाँ पे कॉर्नर टाइप करता हूँ, सर्च करता हूँ। तो जब मैं सर्च करता हूँ तो देखो यहाँ पे मुझे दिखेगा कि how to create rounded div corner किया हुआ है, उसको किसी ने रिप्लाई भी किया है वो भी दिखेगा, राइट। तो यहाँ पे आप सर्च वगैरह भी कर सकते हो। अब देखो यहाँ तो मैं लॉगिन हूँ इसलिए ऐसा दिख रहा है। अब मैं इसको अपने वेबसाइट का यूआरएल को कॉपी करता हूँ और आ जाता हूँ इनकॉग्निटो मोड में। और इनकॉग्निटो मोड में जब हम लोग ओपन करते हैं अपने वेबसाइट को तो देखो कुछ ऐसा दिखेगा लोगों को जो पहली बार आएगा, जो लॉगिन नहीं होगा, ठीक है। तो उसको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा होगा और रजिस्टर का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो देखो वो देख सकता है सब कुछ। जैसे मान लो कि अगर देखना चाहता है इसका किसने क्या रिप्लाई किया तो वो देख सकता है कि किसी ने ये पोस्ट किया था तो उस पर ये रिप्लाई आया। लेकिन जब वो रिप्लाई करना चाहेगा उसी चीज़ को तो वो लॉगिन के लिए कहेगा। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है please login and register, right. तो यहाँ पे वो क्या करेगा कि रजिस्टर, अगर लॉगिन नहीं है तो रजिस्टर अपने आप को करेगा, यूज़र नेम और ईमेल आईडी डालेगा और रजिस्टर करने कर लिया है तो फिर वो लॉगिन पे जाके लॉगिन कर लेगा और उसके बाद वहाँ से जाके वो सारी चीज़ें कर सकता है, रिप्लाई कर सकता है, एक नया टॉपिक स्टार्ट कर सकता है। और उस अगर लॉगिन नहीं किया है तो सिर्फ सब कुछ देख सकता है कि कितने मेंबर हैं, रिसेंट पोस्ट क्या हुआ है, ये सब कुछ, ठीक है। तो यही है discussion forum. और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, आपको लगता है कि आपने कुछ सीखा है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो।